नमस्कार, कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स। मुझे उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं हूं शालिनी, स्वागत करती हूं आप सभी का अपने चैनल Shalini Classes में, जहां पर आज की ये क्लास आपकी शाम का समय चार बजे, जैसा कि हम डेली क्लास करते हैं उस समय हो रही है। मुझे उम्मीद है कि आप सभी ने अभी तक जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी मित्र यार मेरे भाई बंधु जितने भी हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस करेंगे, ताकि आपको जब भी ऑनलाइन मैं आ रही हूँ आपको अपडेट मिल रही है, आपको हर चीज़ वहाँ पर पता चलेगी और आप वहाँ पर क्लास को देख पाएंगे। इसके लिए आपको ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना है, टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको हर एक वीडियो में कमेंट बॉक्स में मेंशन करके मिलेगा, जहां से आप उस लिंक से ज्वाइन करके वहां पर हर चीज़ों से, क्वेश्चन से, पोल से, बहुत सारी चीज़ों से अपडेटेड रह सकते हैं। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वहां पर भी आपको मिल जाती है। आइए स्टार्ट करते हैं फिर आज की इस क्लास को। यहाँ पर बज रहा है चार, जो आपकी डेली समय का क्लासेस है। अब देखना है कि हम यहाँ पर आज क्या पढ़ने वाले हैं। सब्जेक्ट आपका जो विषय मैं आज आपको पढ़ाने चल रही हूँ वो है संस्कृत, जो कि आपका ये सेवन्थ पेपर है। ध्यान रखना है फ्रेंड्स, आठ पेपर आपको deled 1st semester में देने होंगे। आप लोग के लिए सारी क्लासेस मैंने स्टार्ट कर दी है। 2022 का नया बैच Shaliniclasses पे चल रहा है। आठ सब्जेक्ट में बहुत सारे चैप्टर्स मैंने आपको सब्जेक्ट कह सकते हैं कि पाँच पाँच लेसन तक कवर अप करा दिए हैं। तो आधी जर्नी जो है जर्नी है हमारी वो हमारी कवर अप हो चुकी है, बाकी से इसका हम करते चल रहे हैं। तो होपफुली जिन भी भाई बंधुओं ने चैनल को अभी लास्ट में सब्सक्राइब किया है, कोई बात नहीं, आप आइए डेली बेसिस पे क्लासेस देखिए और जो पूरी पुरानी क्लासेस हुई हैं कुछ दिनों में, एक महीनों में, उनको आप प्लेलिस्ट से ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कर लीजिए, तो आपको हर एक चीज़ वहाँ पर पता चल जाएगी। अगर तब भी कोई आपको प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे मेल भी कर सकते हैं shaliniclasses zero zero one at the rate dot com पर, तो आपको मैं मिल जाऊँगी। अदरवाइज़ आप मुझे जो है कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बता सकते हैं। तो दोनों तरीके से आप मुझे अपनी बात मेरे तक पहुंचा सकते हैं, तो मैं आपका उसका कोई ना कोई सोल्यूशन ज़रूर लेकर आऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज की इस क्लास को डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी बढ़िया टॉपिक। मैंने आपका संस्कृत में हाल ही में कल ही आपका एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसमें मैंने आपको धातु रूप के बारे में, लकार के प्रकारों के बारे में बताया था। जिन भी मित्रों ने उस क्लास को नहीं देखा है तो आप ज़रूर से ज़रूर उस क्लास को देख लीजिए, क्योंकि संस्कृत एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको दिक्कतों में डाल सकता है। जैसे कि दिक्कत क्या है कि पच्चीस नंबर का पेपर आने वाला है, अगर आप बारह के नीचे लेके आएंगे तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ जाएगा। इससे अच्छा है कि हम इतनी तैयारी से कार्य करें कि हमको बारह का नंबर का कोई हेडेक ना रहे और हम उससे ज़्यादा अचीव कर पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की इस क्लास को। जिन्होंने अभी तक नहीं लाइक किया है, क्लास स्टार्ट होने चल रही है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स ये आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है और मेरे सपोर्ट के लिए आपको ये करना होगा। आप करेंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके लिए बहुत बेहतर तरीके से आपको हर एक सब्जेक्ट प्रोवाइड करवाऊंगी और पढ़ाऊंगी। आगे आइए चलते हैं आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं।
आज का इंट्रो कैसा रहा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आइए देखते हैं हमें क्या पढ़ना है। मैंने आपको चैप्टर फिफ्थ स्टार्ट किया था, जिसमें आपको धातु रूप से इंट्रोड्यूस करवाया, धातु रूप के बारे में बताया। उसके बाद मैंने आपको वचन के भी बारे में बताया था, धातु के प्रकार के बारे में बताया था, धातु का जो अर्थ होता है उसके बारे में बताया था। काफ़ी चीज़ें मैंने आपको बहुत सारी जानकारियाँ दी थी। साथ ही साथ उसी दिन की क्लास में जो नेक्स्ट डे हुई, प्रीवियस ईयर डे हुई थी, उस दिन मैंने आपको लकार के बारे में भी क्लियर बताया, लकार के प्रकार के बारे में बताया और साथ ही साथ हाल ही में मैंने आपको तुरंत एक उदाहरण से भी अवगत कराया, जिसमें आपको हर एक बारे में बताया, दस प्रकार बताया, दस प्रकार में कैसे कैसे आता है, एज एग्जाम्पल के रूप में मैंने आपके सामने उस चीज़ को सामने रखा। अब उसी तरीके से सेम मैं यहाँ पर एक नई धातु से आपको इंट्रोड्यूस कराने चल रही हूँ, जिसमें आपको मैंने कल ही बोला था कि उसमें से दस लकार में से सिर्फ पाँच ही ऐसे हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। तो अब मैं जितनी भी धातु रूप की क्लासेस आपको लूँगी और बताऊँगी, उसमें मैं एक धातु को आपको डेली करके करवाऊँगी और उन्हीं धातुओं से आपका परिचय करवाऊँगी जिन धातुओं से प्रश्न ज़्यादा बनते हैं, या कह सकते हैं कि जिन धातुओं से प्रश्न आता है, जैसे कि कृ धातु, गम धातु, पठ धातु, अस धातु, ठीक है, ऐसे बहुत सारी धातुएं हैं जिनसे प्रश्न बनता है बहुत ज़्यादा मात्रा में। तो मैं आपको उन्हीं धातुओं को एक एक वीडियो में आराम से बताऊंगी और उनके प्रश्न से भी आपको अवगत करवाऊंगी, ताकि आप प्रश्न को भी अच्छे से कर पाएँ और धातु रूप से भी परिचित रहें। अगर प्रश्न बनता है तो आप ज़रूर से ज़रूर उस प्रश्न को पूरा करके एग्जाम में आएँ। आइए फ्रेंड्स, फिर बढ़ते हैं आज की इस क्लास की तरफ। देखिए, आज मैं जिस धातु रूप के बारे में आपको यहाँ पर पढ़ाने चल रही हूँ, बताने चल रही हूँ, वो है कृ धातु। ध्यान से देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। धातु क्या है? कृ धातु। देखा है हमने एट तक संस्कृत को पढ़ा है, ध्यान रखिएगा। तो आपको कोई सोल्यूशन नहीं है, आपको संस्कृत पढ़ना पड़ेगा, इसलिए आराम से एक बार में नहीं आता है, दो बार तीन बार में आप देख सकते हैं। ये वीडियो आपको यूट्यूब पे अपलोडेड पड़ी रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए, आज जिस धातु के बारे में हम पढ़ने चल रहे हैं वो है कृ धातु। इसी तरीके से कृ धातु, पठ धातु, गम धातु, बहुत सारी धातुएं हैं जिनसे आपको प्रश्न बनता है। अब ये जो कृ धातु है, इस धातु को मैं आपको पांच लकारों में आपको बताऊंगी। मैंने कहा था दस लकार है, पांच ही इंपॉर्टेंट है और पांच नहीं बनता है, उनसे प्रश्न नहीं आता है। अब हमें जो ये कृ धातु के पांच लकारों के रूप में जानना है, आइए उनकी तरफ बढ़ते हैं आगे। होपफुली इन तक वीडियो जो भी नहीं देखेगा उन्हें नहीं समझ में आने वाला है, ध्यान रखिएगा इस बात को बहुत ही क्लियर तरीके से। आइए देखिए क्या है। चलिए फ्रेंड्स, अब आप पहले ध्यान से देखिएगा। मैंने आपको जब लकार के प्रकार से अवगत कराया था तब इस बात को बताया था कि वहाँ पर दस लकारों में से पांच इंपॉर्टेंट है, जिसमें से कि पहला आपके सामने स्क्रीन पर दिया गया है वो है कृ धातु का लट लकार। लट लकार, ये ला के नीचे हलंत लगा हुआ है, टा के नीचे सॉरी, क्या है? लट लकार। लट लकार का अर्थ मतलब वर्तमान काल के बारे में, यानी कि हम जिस धातु के बारे में यहाँ पर पढ़ने चल रहे हैं वो है कृ धातु का लट लकार वर्तमान काल। लट लकार यानी कि वर्तमान काल के बारे में हमको उस धातु का रूप लिखना है। जैसा कि मैंने आपको इसके पहले की जो क्लास हुई थी उसमें वचन से इंट्रोड्यूस करवाया था, तो मैंने आपको वचन के बारे में बताया था कि तीन प्रकार के वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। याद आया आपको? मुझे उम्मीद है आप सब समझ रहे होंगे। पुरुष के बारे में भी साथ ही साथ मैंने उसी दिन बताया था, जिसमें वो भी तीन प्रकार के होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। या प्रथम पुरुष को हम अन्य पुरुष के नाम से भी जानते हैं, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। हो सकता है कि आपको आपकी किताबों में प्रथम पुरुष के स्थान पर अन्य पुरुष लिखा हुआ दिखे, तब आप वहाँ पर भ्रमित हो सकते हैं, इसीलिए मैंने ये बात आपको बहुत क्लियर तरीके से बताई। अब आइए इनके बारे में जानते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें कृ धातु का लट लकार लिखना है। आपको प्रश्न आएगा कि कृ धातु के लट लकार का रूप लिखिए। दो नंबर का ये प्रश्न आपके सामने आपके एग्जाम में बन जाएगा और आपको ये पूरी सेम चीज़ हूबहू एज इट इज़ वहाँ पर अपने एग्जाम में लिख कर आना होगा। अब जो यहाँ पर पुरुष है, जो हम धातु के बारे में लिखने चल रहे हैं, आइए जानते हैं। प्रथम पुरुष एक वचन में होगा तो इसको लिखेंगे करोति। फ्रेंड्स, इसको याद करना पड़ेगा, इसका कोई सोल्यूशन फिलहाल अभी नहीं है, क्योंकि जो भी बहुत है तो सिलेबस में बहुत कुछ, लेकिन ये याद ही करना पड़ता है। अगर आप एक दो को भी याद कर लेते हैं, अगर आप एक दो को भी याद कर लेते हैं तो बाकी सेम ऐसे ही है, आप बना ले जाएंगे। जैसे पठ धातु का हम पढ़ते हैं, मैं आपको पठ के बारे में भी नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। तो पठ के धातु का और ये कृ धातु का, अस धातु का, गम धातु का सब एक जैसा है, तो आपको एक याद कर लीजिए, आप फिर पांचों के पांचों लिख लेंगे आराम से, लेकिन आपको एक ज़रूर याद करना पड़ेगा। अब आइए थोड़ा बता देती हूँ कि याद कैसे करना है। अब आपको थोड़ा सा संस्कृत लिखना होगा, क्योंकि संस्कृत में वर्तनी हम गलत कर याद तो कर सकते हैं, बट अगर हम सही शुद्ध वर्तनी का प्रयोग नहीं करेंगे तो हमारे नंबर कट जाएंगे, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कत का सामना हमें करना पड़ सकता है। इसीलिए आप थोड़ा सा जो रूप है, लकार है, शब्द, ये धातु रूप है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा मित्रों, शब्द रूप और धातु रूप दोनों में फ़र्क होता है। अभी मैं आज इस क्लास में आपको धातु रूप के बारे में बता रही हूँ, ना कि शब्द रूप के बारे में। ध्यान से, दोनों में अन-, बहुत अंतर है। शब्द रूप और धातु रूप दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। आज धातु रूप के बारे में पढ़ रहे हैं, वो भी कृ धातु के। आइए देखते हैं कृ धातु का प्रथम पुरुष एक वचन में क्या होता है। तो यहाँ पर है करोति। क्या है? करोति। यहाँ पर एक वचन की बात हो रही है, करोति करना। यहाँ पर देखिए द्विवचन कुर्ता, करोति कुर्ता कुर्वन्ति, ये याद करना पड़ेगा, एक याद जरूर कर लीजिएगा, और भी लिख लिख कर याद करेंगे तो जल्दी आपको कम समय में ये याद हो जाएगा। करोति कुर्ता कुर्वन्ति।
मेरे साथ आप भी बोलिए, करोति कुर्ता कुर्वन्ति। मध्यम पुरुष क्री धातु एक वचन का रूप लिखिए। ऐसे प्रश्न आपको बनेगा। पहले पढ़ते हैं फिर बताऊंगी क्वेश्चन कैसे बनता है। मध्यम पुरुष में करोसि कुर्था कुरथ। उत्तम पुरुष की बारी आती है, उत्तम पुरुष एक वचन करोमि, उत्तम पुरुष द्विवचन कुर्वा, उत्तम पुरुष बहुवचन कुर्मा। मैं एक बार फिर से पढ़ रही हूँ, क्या है? करोति कुर्ता कुर्वन्ति करोषि कुर्था कुरथ करोमि कुर्वः कुर्मा। एनी प्रॉब्लम? ऐसे याद किया गया है, आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि सुपर टेट का जब एग्जाम देंगे तो आपको कोई ऑप्शनल नहीं है, वहाँ पर दस नंबर का ये पेपर आएगा, तो आपको याद करना पड़ेगा फ्रेंड्स। काफ़ी दिक्कतें सबको होती है संस्कृत में, बट ये है कि याद करना पड़ेगा। अब देखिए क्या ऐसे है, करोति कुर्ता कुर्वन्ति करोषि कुर्था कुर्था कुरथ। थोड़ा ये ये मात्राओं की बूंदी और इसमें नहीं, दोनों को ध्यान रखना पड़ेगा। यही संस्कृत की वर्तनी में बहुत ही ऐसी चीज़ें हैं जिनमें आपको ध्यान से करना होगा, वरना आप गलत कर देंगे। और उच्चारण जब आप सही करेंगे तो वर्तनी आप सही लिखेंगे। जैसे कि करोति कुर्ता कुर्वन्ति, करोषि कुर्था कुरथ, करोमि कुर्वः कुर्मः। तो वाह वाह ये निकल रहा है, तब आपको ये बात ध्यान रखनी है कि दोनों में क्या फ़र्क है। क्लियर? आइए अब करना क्या है, जैसे आपको प्रश्न बनेगा क्री धातु का लिट लकार का बहुवचन उत्तम पुरुष लिखिए। क्या कहा? क्री धातु का लट लकार का बहुवचन का उत्तम पुरुष लिखिए। तो उत्तम पुरुष ये है, क्री धातु ये है, लट लकार ये है, बहुवचन ये है। और बहुवचन लिखना है यानी कि आपको कुर्मा लिखना है। तो आपको एक लाइन का प्रश्न बनेगा और आप उसके उत्तर में वहाँ पर नीचे जो है सिर्फ कुर्मा लिख कर चले आएंगे और आपको एक नंबर मिल जाएगा। तब आप ये लिखेंगे कैसे, आपको याद करना पड़ेगा। अब वहाँ पर एक घंटे का समय रहता है, फिर आप सोचेंगे कि लाओ पूरा लिखें कहीं पे पेंसिल से और लास्ट में ये द्वारा इसको करें, इसको करने में बहुत समय चला जाएगा। तो इसको बचाने के लिए, क्योंकि समय हमें बचाना है, डीएलएड की कॉपी में लिखते समय हमारा समय कम पड़ जाता है, इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि डेली दो पेज राइटिंग ज़रूर लिखिए। राइटिंग वैसे मत लिखिए क्योंकि अभी आप नोट्स बना रहे हैं, इसलिए आप नोट्स बनाइए ज़रूर। कम समय वहाँ पर पड़ जाएगा। हमेशा बच्चों का पेपर छूट जाता है, छूट जाता है, बच्चे लिख ही नहीं पाते हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा। और सारे पेपर में जितने क्वेश्चन आते हैं कंपलसरी, संस्कृत में अठारह आएंगे क्योंकि पच्चीस नंबर के जितने भी पेपर है सब में अठारह क्वेश्चन आएंगे, पचास नंबर वाले में चालीस प्रश्न आएंगे, ध्यान रखिएगा। अब आइए देखते हैं यहाँ पर क्या है। तो जैसे मैंने आपको ये क्वेश्चन बनाया, इसी तरीके से बन जाएगा। क्री धातु का मध्यम पुरुष का द्विवचन बताइए। तो मध्यम पुरुष द्विवचन ये है, ये है कुर्था। क्लियर? आप समझ गए? मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। अगर प्रॉब्लम होती है तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। आइए देखते हैं, नेक्स्ट चलते हैं दूसरे लकार की तरफ। एक लकार हो गया जो हमने जाना लट लकार। लट लकार का मतलब होता है वर्तमान काल, ध्यान रखिएगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं क्या है।
कृ धातु का लंग लकार, कृ धातु का लंग लकार। आपको प्रश्न आएगा कृ धातु का लंग लकार का तीनों वचन का रूप लिखिए, तीनों वचन का रूप बताइए, तीनों वचन को पूरा दर्शाइए, तब आपको ऐसा लिखना होगा। आप देखिए पुरुष एक तरफ, वचन वचन एक तरफ। अब क्या था, अकरोत, ये क्री है, ये अक है। आप सोचेंगे कैसे है, ये ध्यान रखिएगा कि लंग लकार में चेंज हो जाता है, वरना आप इसमें भी करोत करोत लिखने लगिए। ठीक है फ्रेंड्स, अकरोत अकुर्ताम अकुर्वन, अकरो अकुर्तम अकुरत, अकुर्वम अकुर अकुर्म। फिर से पढ़ती हूँ, अकरोत अकुर्ताम अकुर्वन, अकरो अकुर्तम अकुरत, अकुर्वम अकुर्व अकुर्म। क्लियर? मैं एक बार फिर से तेज से पढ़ती हूँ, अकरोत अकुर्ताम अकुर्वन, अकरो अकुर्तम अकुरत, अकुर्वम अकुर्व अकुर्म। ऐसे मैंने याद किया था, आपको भी कुछ चीज़ें याद जरूर करनी पड़ेंगी। आगे चले चलते हैं आगे। अब आपको भी जैसे ऊपर बताया कि ये कृ धातु का लंग लकार का एक वचन का प्रथम पुरुष लिखिए, तो आपको वहाँ पे अक्रोध लिखना होगा। इससे प्रश्न आता है, ये मैंने बहुत बार देखा है, आपके मैं दिखाऊंगी आपको पेपर जब प्रीवियस ईयर का करवाऊंगी एग्जाम टाइम में, तब आपको दिखाऊंगी कि अक्रोध वाला जो प्रथम पुरुष का है ये लिखना। फ्रेंड्स एक बात और साथ ही साथ ये भी ध्यान रख लीजिएगा कि ये ज़रूरी नहीं है कि आपको हर बार सिर्फ एक ही पूछे, कभी-कभी ऐसा प्रश्न बन जाता है, बोलेगा कि कृ धातु के लंग लकार के मध्यम पुरुष के तीनों वचन लिखिए, तब आपको अकुर्वा, ये अकुरा और अकुर्तम और अकुरत तीनों तीनों रूप वहाँ पर बहुत ही प्रॉपर तरीके से लिखना होगा, क्योंकि एक एक भी पूछ सकता है और पूरा पूरा भी पूछ सकता है, तो दोनों का ध्यान रखिएगा। आगे पूरा पूछता है तो आपको याद है तब आप लिख सकते हैं, एक पूछता थोड़ा दिक्कत हो जाती है, इसीलिए बहुत ही प्रैक्टिस के साथ इस चीज़ को पढ़िएगा। आगे आइए चलते हैं तीसरा। तीसरा क्या है यहाँ पर, कृ धातु का लट लकार का भविष्यत काल, लिट लकार यानी कि भविष्यत काल, ध्यान रखिएगा, लिट लकार यानी कि भविष्यत काल। अब इनके बारे में क्या है, पुरुष एक तरफ वचन एक तरफ। ठीक है, मैं इसका कलर चेंज करना भूल गई, कोई बात नहीं, आपको क्लियर दिख रहा होगा, आप इसकी नोट ज़रूर बना लीजिएगा सभी लोग, ईच एंड एवरी वन। देखिए क्या है यहाँ पर, जैसे कह रहा है करिष्यति करिष्यतः करिष्यन्ति, करिष्यसि करिष्यथः करिष्यत, करिष्यामा करिष्यावा करिष्यामा। आपको एक बात ध्यान रखनी है, जो पांच मैंने आपको बताया कि हर एक धातु का पांच लकार पूछता है, पांच लकार में ये जो ये यस वाला है ना, ये ज़्यादा पूछता है, पहला वाला और ये बहुत पूछता है, ये ज़्यादा आता है। मैंने बहुत बार देखा है कि मेनली ये करिष्यसि, गमिष्यसि, पठिष्यति, ये ज़्यादा पूछता है, इससे प्रश्न बनता है, तो इसको बहुत याद कर लीजिएगा। ठीक है, बहुत ज़्यादा इसको क्लियर कर लीजिएगा। <clears throat> क्लियर? आगे आइए, मैं यहाँ पर एक बार इसको पढ़ती हूँ। जैसा प्रश्न क्या बन जाएगा कि कृ धातु का लट लकार का भविष्य काल का मध्यम पुरुष का द्विवचन बताइए, तब आपको वहाँ पर लिखना होगा अपने उदाहरण में, अपने प्रश्न के उत्तर में करिष्यथा। क्या करिष्यथा? तो प्रथम कृ धातु का लिट लकार का भविष्य काल का प्रथम पुरुष करिष्यति करिष्यथा करिष्यन्ति, मध्यम पुरुष करिष्यसि करिष्यथा करिष्यथ, करिष्यामि, करिष्यावः, करिष्यामा। लास्ट में आप देख रहे हैं कि सब में यावह, सब में यामा आ रहा है और आप बीच वाले में देख रहे हैं इसमें भी था आ रहा है, था के बगल बिंदी लगी हुई है और यहाँ पर भी आप देख रहे हैं ये आहा लगा हुआ है ना संस्कृत में और ये आप देख रहे हैं था है, तो आपको लग नहीं रहा है, आप देखिए सब में सेम चला रहा है। ये बहुवचन में अंत्य आ रहा है, ऊपर वाले में भी अंत्य आया था, उसके ऊपर वाले में भी अंत्य आया था। तो इसीलिए बोला है कि एक दो को याद कर लीजिए, बहुत बार उसको लिख लीजिए, आपको आराम से याद हो जाएगा। आसान है, बस आप वर्तनी का ध्यान रखिएगा कि वर्तनी सबकी अलग अलग है। सही उच्चारण करेंगे तो सही वर्तनी अपने आप निकल कर सामने आएगी और सही लिखेंगे। आगे चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ तक सभी को क्लियर है? जिन्होंने क्लास को अभी तक नहीं लाइक किया वो भी इतनी अच्छी क्लास चल रही है और नवंबर के ही मंथ में मैंने आपको धातु तक पहुँचा दिया है, लकार के बारे में आपको बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप ये मान के चल रहे हैं कि दिसंबर में आपका संस्कृत, दिसंबर में आपका हिंदी, ये दोनों आपका मैं ओवर कर दूंगी, उसमें कुछ ज़्यादा नहीं बचा हुआ है। कुछ ही चीज़ें हैं जो अब मुझे शेष और बतानी है, तो आपका दो पेपर मैं दिसंबर में ख़त्म कर दूंगी किसी भी कीमत पर। और कोशिश ये रहेगी कि साइंस भी आधे से ज़्यादा साइंस ख़त्म कर दूंगी। पचास नंबर वाले जो प्रश्न पेपर हैं वो आपके जनवरी तक चलेंगे क्योंकि वो काफ़ी बड़े हैं। क्लियर? आगे बढ़ें इसी के साथ, चलिए आगे देखते हैं। चौथा लकार यहाँ पर क्या है? कृ धातु के रूप का लोट लकार। कृ धातु के रूप का लोट लकार। अब ये क्या है ये जानना है। जैसा कि हमने अभी तक ऊपर तीन और लकारों के बारे में देखा, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, हर चीज़ को आसानी से पढ़ा, आसानी से देखा, एक एक जैसे सब सेम हो रहे थे उसी तरीके से ये भी यहाँ पर दिया गया है। आगे आइए, चलिए देखिए इधर क्या है, एक तरफ पुरुष एक तरफ वचन। आपको अच्छा फ्रेंड्स ऐसे कॉपी में आपको भी लिखना है, एक कॉलम में पुरुष, फिर उसके बाद वचन, फिर उनके नीचे वो। ये सेट ऑफ पैटर्न जो है वो लिखने का सही होता है। अगर आप सही तरीके से कॉपी को लिखेंगे सही वे में तो आपको नंबर ज़रूर मिलेंगे। अब देखिए यहाँ पर प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। अब हम कृ धातु का लोट लकार लिख रहे हैं। लोट लकार में यहाँ पे आएगा कुर्तात या करो करोतु। ध्यान रखिएगा कुर्तात भी कहीं कहीं किताबों में मिलेगा, कहीं करोत भी मिलेगा, दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हैं। कुर्ताम और कुरवंत, करोत कुर्ताम कुरवंत, कुर कुर्तम कुरत, कुर्तात भी कहते हैं इसको। देखिए कुर्तात भी कहते हैं क्योंकि मेरे से एक बार गलती किसी एग्जाम में हो गई थी, इसलिए मैंने इसको खोज कर जब लिखा तब ये बोला कि आपका ये मैं साथ में दे दूँ, क्योंकि पहले हम लोगों ने जो मैंने रूप पढ़ा हुआ था, याद किया हुआ था लगभग, तो वो यही है करोत कुर्ताम कुरवंत कुर कुर्तम कुरत करवाण करवा करवाम, तो ये मैंने याद किया था। लेकिन एक बार एग्जाम में फंस गया मेरा ये, तो मुझे दिक्कत हुई, इस वजह से मैंने कहा कि दोनों ले लूँ तो आपको दोनों बता दूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इनके तीनों रूप में यहाँ पर करोत कुर्ताम कुर्वंत कुर कुर कुर्तम कुरत करवाणी करवाओ करवाम। ज़रूरी नहीं है मित्रों कि आपको सारे में जो है आहा की बिंदी मिले, वरना आप ये सोचिएगा कि सब में आहा लगते आ रहा तो लो इसमें भी लगा देते, ऐसा नहीं है। किसी किसी में है, जिन जिन में यूज हो रहा है फिर वो किसी भी धातु का रूप होगा सब में यूज होगा, लेकिन जिनमें नहीं हो रहा है तो वो किसी में नहीं होगा, इसका भी ध्यान रखिएगा। नहीं तो आप सोचिए कि सब में लगाते आइए, गलत हो जाएगा, आप गलत कर देंगे।
इस बात का बहुत ही ध्यान रखिएगा, संस्कृत है ये, बैक लग जाएगी, बहुत फंसा देगा आपको, इस बात को ध्यान रखिएगा। आगे आइए, तो आपका ये चौथा हो गया, कोई प्रॉब्लम किसी को किसी को नहीं होनी चाहिए, अगर होती है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे चलते हैं, इसी के साथ देखते हैं यहाँ पर पांचवा आज का क्या है, कृ धातु का विधिलिंग लकार। कृ धातु का विधिलिंग लकार यानी कि चाहिए के योग में, लोट लकार यानी कि आज्ञा के रूप में। अब देखो आप करोगे कैसे, एक तरफ पुरुष कर दो, एक तरफ वचन कर दो। अब पुरुष, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। कुर्वात कुर्यताम कुरुयाः कुर कुरुः कुर्त कुर्यात कुर्यताम कुरुः कुर्याः कुर्यतम कुर्यात कुर्याम कुर्याव कुर्वाम। एक बार मैं आपको दिखा रही हूँ, फिर से देखिए क्या है यहाँ पर, कुर्यात कुर्यताम कुरुः कुर्या कुर्यतम कुर्यात कुर्याम कुर्याव कुर्याम। देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, करिएगा, दो तीन बार पढ़िएगा तब आगे बढ़िएगा। क्लियर? तो यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसके बाद ये प्रश्न है, ये प्रश्न कराने से पहले मैं एक बार पहले ऊपर से आपको रिवाइज करूँ, उसके बाद आपको प्रश्न दिखाऊंगी कि कैसे कैसे प्रश्न बनता है। ये पूरा भी लिखने को आपको आएगा और इसका आपको प्रश्न भी देखने को मिलेगा। तो आप, मुझे उम्मीद है कि समझ भी पा रहे होंगे कि किस तरीके से आपको लकारों से, शब्द रूपों से प्रश्न बन जाएगा। आगे चलिए देखते हैं नेक्स्ट। जिन्होंने अभी तक इतनी बढ़िया क्लास को नहीं लाइक किया है तो एक लाइक तो बनता है। आगे आइए, अब मैं यहाँ पर अब मैं यहाँ पर एक एक चीज़ को फटाफट करती चलूँगी ताकि आपका रिवाइज हो। कृ धातु का रूप लट लकार का वर्तमान काल, करोति कुर्ता कुर्वन्ति करोषि कुर्ता कुरत करोमि कुर्वः कुर्मः। आगे आइए नेक्स्ट देखते हैं। फिर यहाँ पर क्या है, अकरोत अकुर्ताम अकुर्वन अकरो अकुर्तम अकुरत अकुर्व अकुर्वम अकुर्व अकुर्म। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर क्या है, करिष्यति करिष्यता करिष्यति करिष्यता करिष्यन्ति करिष्यसि करिष्यता करिष्यत करिष्यामि करिष्यावः करिष्यामः। आगे आइए, काफ़ी इंपॉर्टेंट था ये वाला। उसके बाद यहाँ पर क्या है, करोतु कुर्ताम कुर्वन्त कुरु कुर्तम कुरत करवाणि करवाओ करवाम। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर लास्ट वन क्या है, जो पांचवा है वो यहाँ पे है कुर्यात कुर्यताम कुरु कुरु कुर्या कुरुतम कुर्यात कुर्याम कुर्याओ कुर्याम। आगे बढ़िए, अब मैं आपको दिखाती हूँ प्रश्न। पहला प्रश्न देखिए क्या बनता है, कृ धातु का अर्थ क्या होता है। एक नंबर का ये प्रश्न बन जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, लिख लीजिएगा। कृ धातु का अर्थ क्या होता है, तो कृ धातु का अर्थ है करना। क्या होता है, करना। आगे आइए इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट, कृ धातु के लट लकार के मध्यम पुरुष के बहुवचन में क्या होगा, तो आप उत्तर में लिखेंगे कृ धातु के लट लकार के मध्यम पुरुष के बहुवचन में करिष्यति होगा। जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया कि किस तरीके का प्रश्न बन जाएगा। दो नंबर में प्रश्न आ जाएगा, बहुत आसान से एक वर्ड लिखेंगे, दो नंबर आराम से फ्री के मिल जाएंगे आपको। आगे आइए नेक्स्ट देखिए, थर्ड क्वेश्चन है, कुर्वंत में कौन सी धातु है, तो कुर्वंत में कृ धातु है। कौन सी धातु है, कृ धातु है। चौथा प्रश्न देखिए, कृ धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप क्या होगा। उत्तर में आप लिखेंगे कृ धातु का लट लकार का प्रथम पुरुष का एक वचन में करिष्यति होगा।
क्या होगा? करिष्यति होगा। चलिए आगे चलते हैं, पांचवा प्रश्न देखते हैं। कुर्वन्ति कौन सा वचन है? तो आपको बताना होगा कुर्वन्ति कृ धातु का लट लकार का प्रथम पुरुष का बहुवचन है। फ्रेंड्स ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप हर तरीके के प्रश्न को कर पाएंगे। आज की क्लास होती है यहाँ पर ओवर। आपके लिए आज की इस क्लास में इतना मैंने आपको क्या बताया, कृ धातु के तीन पांच लकारों के बारे में बताया, उनका जो है रूप बताया आपको, और आपको संबंधित उससे प्रश्न भी बताया कि किस तरीके से आपको प्रश्न बन जाएगा। तो पांच ही प्रश्न मैंने करवाया तो आपको सभी लकारों से बनेगा, तो इस तरीके से पच्चीस प्रश्न बन जाएगा अगर एक एक लकार से बनेगा तो। तो आपको ध्यान रखना है कि कई तरीके से प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, जो कि मैंने आपको क्वेश्चन के फॉर्म में भी दिखाया, बताया भी और रूप भी पूरा बताया। तो होपफुली ये क्लास अच्छी लगी होगी, सबको समझ में आएगा। इसी तरीके से हम डेली डेली एक एक धातु के बारे में पढ़ेंगे, एक दिन में एक ही पढ़ेंगे उतना इनफ है, क्योंकि आप एक बार में समझ नहीं पाएंगे। तो आप एक एक पढ़ते चलिए, कोई दिक्कत नहीं, बहुत समय है, आराम से करेंगे। वैसे भी ये तेरह या चौदहवीं क्लास आपकी संस्कृत की हो रही है, तो बहुत ज़्यादा क्लास नहीं होगी। हर एक रूपों के बारे में आपको बताऊंगी ताकि आप गलती ना करें और किसी की बैक भी ना लगे। मिलते हैं फ्रेंड्स, जिन्होंने क्लास को नहीं लाइक किया लाइक करिएगा, कैसी लगी क्लास ज़रूर बताइएगा ताकि मैं और अच्छे से कर पाऊँगी हर एक क्लास उसको आपके लिए। तब तक के लिए take care, thanks for watching to everyone, bye, see you soon friend, take care.